नमस्कार साथियो आज हम बात करेंगे खुद का खड़ा हम दूसरों के लिए खोदते हैं न तो हमें गिरना पड़ जाता है कई बार बहुत सारी जिगह आपने देखा होगा और बच्पन में हमारे बुजरुग हैं कानियां भी सुनाते थे कि हम दूसरे के लिए बुरा करने करें लिए को के अंदर सरकार ने कुछ कानून वगखर बनाने के लिए तो उसमें बहुत सारा हंगामा है था था आन्पनी पोस्ट पे कुछने समर्तन में पोष्टल सुनें के बात थे के बारे हैं यहां इसे बात सोचने के बारे जहां यहां सुचने कि आप नीचे दरम ऐसा कुछ नहीं है आदमी की सोच सोच कितनी डिपेंड है आद देखे कोई कानून अब देखे किसान कानून था बहुत सारे लोग समर्तन में थे बहुत सारे लोग समर्तन में नहीं थे तो वह अपना निजी मामला है किसी को पर जवरजस्ती नहीं थोप सकते कि आपको इसका समर्टन करना पड़ेगा आपको कोई का समर्टन नहीं कर सकते है ऐसा कुछ नहीं हो सकता सबके अपने अपनी सोच होती है थारिस बगेरा ने आयनार्ची के समर्टन में पोस्ट किया पिर उसको वहाँ पे जो उनके कंपनी के मालिक था उन्होंने उनको बुलाया तो उन्होंने वो पोस्ट हटा दी और वो अकाउंट कलोज कर दिया जी हां तो मेटर्क खतम हो गया अब उनके माइन में दिमाग में बाट डल गए कि इसको कहीं नगे अपने को लपेटना है जी हां तो उन्होंने क्या किया दो भाई थे उन्होंने एक फर्जी अकाउंट बनाया फेस्बुक का फेस्बुक का फर्जी अकाउंट बनाके उसके उपर मक्का मतीना जो आपको पता है एक पवितर दार्मिक अस्तल है और वहाँ के जो प्रिंशेज हैं, क्राउन प्रिंशेज है, सलमान के खिलाब में उनके नाम सी एक पोस्ट बनाई, एक अकाउंट तयार किया गया फेक अकाउंट और उस हरीस बगेरा के नाम से उस पे गलत पोस्ट कर दी, जी हाँ, और आपको पता है भई साथी अर्बिया गलब में, आपको पता है किसी के धरम के खिलाब में आप गलत पोस्ट करोगे तो पुलिस तूरंत उठा लेती है, तो भाई हरीस बगेरा को पकड़ा गया, गिरबदार करके जेल में डाल दिया गया, जी हाँ, उन्नीस मेने तक ये बंदा जेल में रहा, उसके बाद में उ अपसे कोई अकाउंट चलाया नहीं गया, आप सोसल मीडिया, यह दे कि सोसल मीडिया एक अच्छा फ्लेट फोरम है कि आप दुबई में कुछ गलत कर रहे हैं, लेकिन सोसल मीडिया पर कर रहे हैं, वो तो गलोबली इस तरफे आ गया, पूरे वर्ल्ड में गुम रहा है, तो इंडिया में बेठे भी आपको, आपकी सोसल मीडिया के मादें पता लगा जा सकता है कि आपको ने किया या नहीं किया, जी हां, तो करनाट का पूलिस ने इसमें गहराई में साइबर अक्सपरेट है, उनकी मदद ली गई पता लगा गया, तो पता लगा कि ये इनके न परक हुआ, सबूत दिये गए, आदान परदान हुए तब वहां की पुलिस ने जांस की, तो पता लगा कि इनके नाम से किसी ने गलत फेक अकाउंट बनाया गया है, और जांस करी तो पता लगा, ये दो बाईयों की करतूती उनको पकड़के जेल में डाल दिया गया है, ज मैंने उनको फरी में जेल काटने पड़ी जिसका उचने कोई गुणाネने किया, जी यहां, बेगुणा होते भी ऐसी सजा मिल सकती, तो कहने का मतलब ही या, चलो, 19 मैंने काटे, लेकिन जन्होंने साजिस सर्ची वो भी तो जेल चले गए ना, तो कहने का मतलब ही कि खड़ होते हैं दूसरे के लिए लेकिन हमें गिरना पड़ जाता है तो इन चीजों का आपको भी ध्यान रखने की बात है किसी के खिलाब में साजिस करने से पहले यह सोच लेना कि आपका भी यह अंजाम हो सकता है क्योंकि साजिस का पर्दाफास होगा हो सकता है, अगला दो चीजार पांच मेने प्रोब्लम में आजाए समस्या आजाए, लेकिन समस्या का समाधान होगा, उस दिन से आपकी समस्या स्टार्ट हो जाएगी। तो साफदान रहने की जूरत है ऐसी कोई पोश्ट बगएर नहीं करें आपके खिलाब में कोई करता है तो बहुत सत्रक रहें वरना आपके जुस्मन आपको फंसा सकते हैं कहीं पर भी तो साफदान रहें सत्रक रहें मिलते हैं नेक्स वीडियो में सीज़ान करें के साथ जैन जैन जैन